राज आर्यों का भाग्य फूट गया अंध्वक्त का ढोंग देश में ब्रह्मण ने फालाया है थे राज पूट सब खड़े हुए जब सोम नात लुटवाया है ब्रह्मण कहते राजाओं से मत आस्त्रसस निर्मार करो और अच्छक तो भोले संकर बसून का मन में ध्यान करो फिर राजा के लिए पूझने को मंदिर बना दिया और धंदावला चढ़ा चढ़ाव में पंडिजी ने उड़ा लिया कोई राजा भारो पूजक था कोई भक्त भवानी का कोई था काली का सेवक कोई था शिव बरदानी का इस धोखे में पर राज्य पाट सभार गए और देश मेरा वरवाद हुआ पंडित जन्माल धकार गए इनकी जूठी बातों पर धोखे पर धोख अकाया है जबसे लोगों ने भारत में हिंदु धम चलाया है करते थे बूढ़े ब्या यहां भोली भाली कन्याओं से और विधवा जब आस्रहीन हुई तो देश भरावी से हर राजा को मूर्ग बनाया अपने चल से पनितने लुटवाया धंधर्म सभी दुस्मन के दल से पनितने बड़ी बड़ी जागीरे लेकर मुगलों का संब्सक्राइब जनता से कहब वही होता जो करता है भगवान कि अब राजपाट का ध्यान छोड़कर सभी इस्वार का करो इस दो दिन के जीवन में जीवन का कल्यान करो ईश्वर की भक्ति कर लो सदा साधू सन्यासी बन जाओ धारन करो लो गर वेवस्त्र से बन उपहुंच जाओ एक रोज हुमायू ने अपनी भिर्ष्टी के सिर्परतास दिया मुस्लिम गुलाम की बेटी रज्जिया अब स्वतंत्रता का मुल नहीं था अपने भारत्वासी में कि नियारी नारियों को उन हर्मों में पहुचाया है जब से लोगों भारत में हिंदु धम चलाया है जब साह जहां दिस्त्रिया प्रेमें ताज महल रनवाता था तब हिंदू उत्रियों पर जुल्म हजार कर औरंग देव यहां का साह हुआ एद बढ़ा सीवाजी लड़ने को तो किसने हां बढ़ाया था मसुहूर हुआ आयासी में दिल्ली का मुहम्मद साह हुआ दो हजार औरते हरम में वाजी दली साहता रखता एहाल देश का पंडीजी ने तुमको कभीन बताया है जब से लोगों भारत में हिंदू धम चलाया है जब पिता हमारे पीन दान करने को चले गए हम बोले पहले घर्मन वालों सुनते ही तेवर बोले खूब कमाया है पहले पूर्खों को तारेंगे वे रहा सुर्गे की देख रहे हैं उनका न भूखों मारेंगे जिंदों को खिला न पाया जो मूर्दे को कौन खिलाएगा जो खूंद पसीने का पाशा तीरत में जाए लुटाएगा अब गिरह कटों से और रिंडियों से मसुहूर हुई कासी ध भी दूध मेवा मिठान ला करके आठा दाल धरो गरीबों का अब दकार गए मर गये काल अरा मेलाखों सब पूंच पूंच के हार मिर्गी आई पंडित कहता गिया वैताल सताता है यह सनिपात का रोगी है तो ब्रह्म राच्चा साता है इस धोके में कर जनता को अच्छा आते हैं बिश्कुट कंपट्या चाकलेट हिंदू के बाल खाते हैं जब भारतवासी मेहनत से मेवा घर्ट जाते हैं तो सत्चंडी का महायग पंडित लोग रचाते हैं कहकर दाशी कृष्ण कंधाया बेश्या नचवाते हैं भोग बताकर भायरोजी का मदिरामां सुराते हैं इतना मेवा मिठान चड़ा किस मूरत ने कब खाया है जबसे लोगों भारत में हिंदू धम चलाया है ग्वाले से ले लो दूद्हेगर तो मक्षन नहीं निकलता है बढ़िया साधिष्ण मिठाई में मक्य काता मिलता है हर नेता दगाब आज निकल पड़ी भाते मिल ग गई थी मुगलों के लगते रहते दरबार जहां बीसो विश्वा सहित पुस्त के पंडी जीने पाई यहां फिर मन गढ़नते कथा बना पंडी जीने परचार किया असला उदेश मिताने को महिसा सुर्का उतार दिया मानों ने पत्थर पूंजा मानों मानों को कब जान सका यद्दब इसकी चाया से पारूप रंग भगवान सका मानों सोता फुट पाथों पर भगवान भवन के जूलों में मानों सुत पत्तल चाट रहन नबाय दो धर्थाली भरवर जा रही हजारों कीला से बिन कफन के मुर्दा खानों में स्रंगार नहीं पूरा होता इनका रे कवी कहता है डाइन और हत्यारी है इंसान उठो पत्थर फेको इंसान उठो पत्थर फेको मानों का पुंजन होगा मानों मानों के उपनिर्मान भीधान नहीं होगा इंसान नहीं होगा नालों में मठ में पासान नहीं होगा इन धर्म कठेकेदारों का सवदा निलाम नहीं ह पर आज बने चिखने चंदन चम्चावादी के इस उगमी संगर तुम्हारा विनंदन दुष्टों के साथ दुष्ट बनकर उद्रव का काम निभाना है जो बात दो गले पन की हुन को भी सबक सिखाना है बेधर्मी बनते धर्मराज कलेवक कलेवक चिल्लाते हैं मादक सामग अगरी सेवन का बेश्या को गले लगाते हैं बेशामी सदा सीख करके गद्दारी छोड़ नहीं सकते क्या देश के रच्छा कर सकते इर्शाल दुष्ट निकम्मों की कलेव हमें खौलनी है जंगी समसीर हाथ लिए निस्ताकत हमें तौलनी है जबरा घमंड की राजनीत समाथ का यह वावर पीछे को ऐसे रह सकता है वाव